हेलो बच्चा party, welcome back to new video. तो इस वीडियो में हम लोग Help Tab Help Tab जो कि लास्ट है इसको हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। तो इसको कैसे होता है इस चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे हेल्प का मतलब होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर किसी भी प्रकार का आपको हेल्प चाहिए तो आप हेल्पलाइन से आप हेल्प मांग सकते हो। जैसे मैं हेल्प पे क्लिक क्लिक किया, यहाँ पे आप लिख के भेज सकते हो कि ये टैब हमसे नहीं हो पा रहा है, इस टैब के बारे में लिख के दो या कुछ गाइड करो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे लेआउट टैब। लेआउट जैसे ही मैं लिख के एंटर बटन को हिट किया तो देखो लेआउट टैब से रिलेटिव बहुत सारा चीज़ें आ गई, ठीक है, देख सकते हो, ठीक है। तो ये लेआउट टैब से और भी सारे यहाँ पे मिलेंगे आपको। तो आप एक एक करके हेडर एंड फुटर चेंज ये सभी चीज़ें आपको मिल जाएगी। अगर इसको और डीप में जानना हो तो इस पर क्लिक करो, ठीक है, तो आपको और डीप में ये बताएगी, देख सकते हो कैसे क्या क्या किया जाएगा, ये सभी चीज़ें डीप में आपको बताती है, ठीक है। तो यहाँ से आप हेल्प मांग सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद मान के चलो अगर आपको कॉन्टैक्ट सपोर्ट यानी कि आपको सपोर्ट चाहिए किसी भी प्रकार का उसका कस्टमर केयर से, तो आप ऐसे क्लिक करके आप वहाँ से कॉन्टैक्ट सपोर्ट मांग सकते हो, ठीक है। इस पर क्लिक करो तो यहाँ से एक डायलॉग बॉक्स फिर से खुलेगी। यहाँ पे डायलॉग बॉक्स में आप लोग देखो, थोड़ा देर वेट करो, लोडिंग ले रहा है और मेरा डाटा भी थोड़ा ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो इसी कारण थोड़ा मोड़ा स्लो चलेगा, ठीक है। Okay, can can not install office, ठीक है, यानी कि एग्जांपल यहाँ पे आप दे रहा है। अब आपको कुछ भी लिखना हो सपोर्टेबल, ठीक है, सपोर्ट के लिए तो आप यहाँ से कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपको हेल्प करेगा। सेम फीचर्स होता है हेल्प का ही। फीडबैक आप भेज सकते हो, ये सॉफ्टवेयर आपको कैसा लगा, ठीक है, अच्छा लगा तो अच्छा भेजो, अगर रिपोर्ट करना हो, प्रॉब्लम किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो रिपोर्ट कर दो, ठीक है। अगर सजेशन देना हो तो कुछ सजेशन भी आप दे सकते हो इसे, ठीक है। अगला ऑप्शन है शो ट्रेनिंग, यानी कि ट्रेनिंग भी आपको देती है कैसे ये सॉफ्टवेयर को यूज किया जाता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को कैसे यूज किया जाता है, इस चीज़ के बारे में ट्रेनिंग भी देती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डाटा जो है मेरा ख़त्म हो गया, इसी कारण यहाँ पे लिखा हुआ आ गया था नॉट रिस्पॉन्स, क्योंकि लैग करने लगता है, नेटवर्क स्लो होता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो खत्म, लैग मीन्स क्या, देखो जैसे हुआ कि मेरा डाटा ख़त्म हो गया तो थोड़ा मोड़ा प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। यहाँ पे आप क्विक स्टार्ट कर सकते हो, यहाँ से आप क्लास को स्टार्ट कर सकते हो और ये वीडियो भी प्रोवाइड करती है। अब यहाँ पे जैसे मान कर चलो create a document in Word, कैसे डॉक्यूमेंट क्रिएट होता है वर्ड के अंदर, ये चीज़ को अगर आपको पढ़ना हो तो आप इस पर क्लिक करो तो ये वीडियो भी देती है और मेरा भी वीडियो अवेलेबल है यूट्यूब पे, तो जाके देख सकते हो, ठीक है। अभी तो यूट्यूब पे ही देख रहे हो, ठीक है।
तो आप वीडियो यहाँ से भी देख सकते हो, ये पूरा प्रॉपर वे में क्लास करवा दिया गया है और वीडियो अवेलेबल है। ये हमारा लास्ट वीडियो है आ, हम बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, ठीक है। तो इसके बाद जो है हम लोग एडवांस फीचर्स के साथ प्रोजेक्ट करेंगे और काफ़ी एडवांस एडवांस प्रोजेक्ट हमेशा करते रहेंगे, ठीक है। यानी कि पर हर एक ईयर में दस दस प्रोजेक्ट मिलेंगे आप लोग को काफ़ी अलग तरीके का, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है Help Tab कंप्लीट हुआ, ओके, और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी कंप्लीट हुआ बेसिक वे में। अब इसके बाद एडवांस वे में हम लोग पूरे कुछ ऑप्शंस को करेंगे जो कि एडवांस वे में करना जरूरी है, ठीक है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।